हेलो दोस्तों वेलकम टू माई चैनल टेकनिकल हेल्प एम के आज आज आप लोग को दखाएंगे ये हुंडा कुमपणी का पोटेबल जैनाटर है और ये साथ अजार भीए का जैनाटर है 7000VA का ये जैनाटर है इसमें आप लोग क्या क्या चला सकते हैं आप लोग को दखाएंगे स्टार्ट करके दखाएंगे लोड देके आप लोग को दखाएंगे इसमें कितना खर्चा आएगा वो भी बताएंगे इसमें दो सिस्टम है इको मूड पर चलाते हैं तो आप लोग को कम खर्चा आएगा वो भी सिस्टम देखा देंगे और कितना खर्चा आएगा बताएंगे ये साइलेन जेनाटर है पो होता है इंजीनोल केतना लगता है इंजीनोल का ग्रेड क्या होता है अब लोग को बाताएंगे इसमें केतना दिन वारेंटी मिलेगा सार्विस क्या मिलेगा इस वीडियो में बाताएंगे तो चलिए पेटी को खोल लेते हैं और देखिए सबसे पहला आप लोग को देखाते ह इसमें क्या क्या मिलता है यह दोनों जनाटर का स्टेंड का नीचे लगता है यह लोहे का होता है पूरा स्टील का और दोनों ही मिलता है आप लोगों को देखाएंगे चाका जिसको कहते हैं देखी यह सॉलिट लोहे का है और यह जंग रदोग होता है ठीक है यह ऐसी अब लोगों को और यह स्पॉर्प ब्ल्स मीलाग और यह एक्सेल मिलेगा जो इस वील रहता है जाखका दुनop तरफ दो चाखका रहता है तो इसको कि तो चेख शाओ के साथ औरब यह क्रणा वीडियो देखना चाहते हैं थो ने के लिडिक्तफएन सब्सेंट बूल लिये हैं अब लोग देख सकते हैं और यह पोटेबेल जनाटर सेट है और इसका जो केपासिटी है बहुत ज्यादा है हमने हुईल फीटिंग का लिया नीचे का जो स्टेंडर होता है और इसको आप मूब कर सकते हैं इधार उधार कर सकते हैं और यह जो हैंडिल है यह लॉग और मेरे ख्याल से इंडिया में जेतना पोटेबेल जनाटर है सबसे ज़्यादा बिकने वाला जनाटर होता है हुंडा कुमपानी का और इस कुमपानी का बहुत सारा सर्विस सेंटर है इंडिया पर गूगुल पर सार्च करने से हुंडा कुमपानी का बहुत सारा सर्विस स हम काम करते हैं तो मेरा experience आप लोगों को बता रहे हैं आगे आपका मर्जी देखिए यह है fuel tank और इस tank का capacity है 90.2 लीटर 19.2 लीटर इसका capacity है और एक चीज देखाना चाहते हैं देखिए red देखाई दे रहा है इस red का मतलब है यह red के उपर petrol नहीं डालना चाहिए इसलिए यह red symbol दिया हुआ है और देखा देते हैं यह है fuel meter अब लोगों का tank पर कितना fuel है कितना petrol है यहां सब लोगों को पता चलेगा अभी white color देखाई दे रहा है petrol रहने से red होगा जितना ज़्यादा रहेगा उतना ज़्यादा petrol टेंक पर है और देखिए यहां पर FI लिखा है मतलब fuel injection सिस्टम है इस generator पर करब रोटर नहीं है इस generator पर fuel injector लगा हुआ है और देखाते हैं यह digital display आई monitor जिसको कहते हैं इस आई monitor पर बहुत सारा system दिया हुआ है अब लोग को देखाएंगे तो देखिए यह जबी on करना परता है यह main switch है उसके बाद यह दबाने से engine start हो जाता है यह यह output indicator इंजिन start करने के बाद यह light जलेगा मतलब output दे रहा है और यह है overload light अगर आपका generator पर overload पर गया है तो यह light जलेगा और यह है oil alert indicator अगर आपका engine पर engine oil नहीं रहता है तो यह light जलेगा इसका बहुत अच्छा सा काम है मानली जी engine oil चलते चलते खतम हो गया तो इंजिन आप लोग को देखाएंगे और यह देखिए यहाँ पर आप लोग को voltage मिलेगा 230 और frequency है 50 और rated output है 5.5 kVA और maximum output है 7.0 kVA मतलब 7 kVA phase 1 मतलब single phase यह generator है इसमें आपको rated output पर load देना है maximum output पर नहीं और यह है AC output यहां से output ले सकते हैं तिनो plug का same output है और यह है eco throttle switch इस switch का function हम आप लोग को बताएंगे क्या करने से खर्चा काम आएगा और battery fitting कर लेते हैं engine oil डाल लेते हैं engine start करके देखाते हैं तो देखिए यहाँ पर battery रहता है और battery का जो connection होगा battery का plus terminal पर red oil और battery का minus terminal पर black oil जैसे हमने देखा रहे हैं और यह जो battery है भरा भोल्ट का battery है अगरा AH का battery है तो देखिए battery fitting हो गया अब i monitor on करके अब लोग को देखा देते हैं क्या symbol देखाई देगा तो देखिए i monitor पर oil लिखा आ रहा है देखिए O-I-L oil मतलब oil नहीं है और यह oil alert indicator जल रहा है मतलब engine पर oil नहीं है अब engine start नहीं होगा अगर engine का oil खतम हो जाता है चलते चलते तो ऐसा symbol आप लोग को देखाएगा अब engine oil डालना आप लोग को देखाते हैं तो देखिए यह cover खोल के engine oil डालना पड़ता है और यह filler cap खोल लेना होगा यह जो filler cap है उसके बाद engine oil डालना पड़ता है engine oil का grade होगा 10W30 और engine oil का capacity है 1100 ml इस पर engine oil लगता है आप लोग कोशिस किजिएगा लेवल पर देने के लिए level क्या होता है अब लोग को देखा देते हैं तो देखिए हिहाँ पर थेट पर engine oil आएगा यही है sortic level अगर गिरता है तो ज़्यादा हो गया और थेट पर engine oil नहीं आया है तो कम हो गया engine oil डालने का यही है sortic process तो चलिए अब engine start करके अब लोग को देखाते हैं और एक चीज़ अब लोग को देखाना चाते हैं तो देखिए कभी बैटरी डाउन हो जाता है चावी पर नहीं start होता है तो यह recoil खीच के अब लोग engine start कर सकते हैं यह recoil टालने से ही engine start हो जाएगा अब engine start करके देखा रहे हैं तो देखिए यह switch दाबाने से यह generator start हो गया है और sound अब लोग सुन सकते हैं और इस generator का जो noise level है sound power level वो 86 disable है आप बाताते हैं इस generator पर क्या क्या चला सकते हैं तो देखिए इसमें 2 AC चल जाएगा dead down का अगर inverter AC होगा तो 3 भी चल सकता है अगर धिरे-धिरे load देते हैं तो इसमें 3 HP का summer swell farm चल जाएगा deep freeze चल जाएगा गीजर चल जाएगा और hitter चल जाएगा इसमें ESG machine चल ज जाएगा इसका capacity के अंदर रहेके सब कुछ चलाना होगा generator का जो रिटेड आउटपुट होता है उसके अंदर रहेके चलाना होगा और इस generator का रिटेड एमप्यार है 23.9 MPR और इस generator का जो प्राइज है वो भी बाता देते हैं इसका अभी कारण प्राइज चल रहा है दो ला अब लोगों को मिलेगा आप बाता देहें इस जेनाटार पर कितना fuel खर्चा होता है एक घंटा पर और क्या करने से fuel कम खर्चा होगा कम fuel खाएगा तो देखिए ये इको थोटल मूर स्वीज है इस स्वीज को अप राखते हैं तो अब लोगों का एप्रोस खर्चा होगा ए एक लीटर 600 ml ये एप्रोस बता रहे हैं और ये तब भी आउन रखना है जब आपका घर पर 1000 लोड रहेगा तब इसको आउन रखना है एक हजर लोड से ज़्यादा रहेगा तो इसको आप रखना है मान लीजिए आप इसको आउन रखे हैं और लोड ज़्यादा है इस जेन है तो यह बार-बार होगा तो सिस्टेम खरफ हो सकता है एक हाजार लोड होने पर इसको और रखिए और उससे ज्यादा लोड होगा तो इसको आप रखके चलाइए ऐसा है इको थर्टल मूड स्विच का सिस्टेम अब इस जैनेटर को लोड टेस्ट करके आप लोग को देखा आप दखाते हैं बाल्प जाला के देखिए उपर में जितना हुआइट वाला बालते सब 500 वाट का है तो देखिए 1000 वाट, 1500 वाट, 2000 वाट, 25 वाट ऐसे करके लोड हम दे रहे हैं देखिए 3000 वाट हो गया है सब बाल्प जाला लेते हैं और इस जैनेटर पर जितना दे रहे हैं उसके बाद आप लोग को देखाते हैं देखिए यहां पर दखाई दे रहा है 6150 वाट, हमने लोड दिया है 6700 वाट, और देखाई दे रहा है 6150 वाट से वाट से थोड़ा सा कम होता है इसलिए देखाई दे रहा है तो देखिए यहां पर देखिए voltage नहीं drop हो है वोटेज़ फिक्ट है मुग नहीं कर रहा है वोल्टेज का काटा और यह जो फिकोंचे है वह भी ठीक है इसमें आटमेटिक फिकोंचे और वोल्टेज कर रहा है 6500 व्लंद से थे फ्काम्य में दिखा से रहा हूद JM's आपके इंजीर ज़सों कर दो कि अब जदऑ बेक्रमों कर कर रहा है और ये हंदा जनातर है इसी लिए इतना लोड ले ठीक रहता है और आप लोग को अबर लोड पर चलाना नहीं है जनटर तरह जो रिटेट बीडियो को और ही तरह के लिए आपको सुझाप करें। मिलते हैं दूसरे वीडियो में